नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चानल सक्सेस प्लेस में इस बीडियों हम बात कर लेंगे जैसे बिर्ला टायर्स, उर्जा ग्लोबल, बायफिल कैमिकल, जेनित हेल्थ केर, यस बेंक, बेकरांगी, आलोक इंडस्टी, टीडेंट, जाएंगे, क्य palms टेकन 2 छाट पर डिचोस करेंगे कई सा ये सेर बेस्ट है आपका, यह इस तरह कर्णी सेर्抓 चोटे सेर्स कब आपको नहीं करना चाहिए था सबसे हमारा है बायो फिल कैमिकल्स बायो फिल कैमिकल्स काफी बहतरीन स्टॉक है क्योंकि जो इन्वेस्टर को रिटर्न दिया उसी मामले में हम यहाँ पर बोलने है टेकनिकल चार्ट जब तक हम इसका फंडामेंट एलाइसस नहीं कर लेते हैं तब हम इसके आगी के बिजनेस के और बिजनेस के ग्रोथ के बारे में नहीं कर सकते हैं टेकनिकल चार्ट पर बात करें यह स्टॉक देखते हैं मात्र फोर रूपीज का हुआ करता था देखते हैं यहाँ पर नमंबर दिसंबर 2019 में यह स्टॉक मात्र फोर रूपीज का हुआ था वहाँ से यह गया 22 रूपीज और 22 रूपीज से फिर से यह नीची आया वापस इसमें गिरापट आया 7 रूपीज तक और 7 रूपीज इसी तरह से 7 रूपीज से फिर गया ये लगभग 15 रूपीज तक फिर से गिरा पटाया और उस तरह से लेकिन जब से ये हमारा जुलाई 2020 से रैली पकड़ा है तो वहां से ये स्टॉक ने रैली दिखाया 350 रूपीज तक तो दोस्तो 350 रूपीज तक तो कितना का रिटर्न दिया तो 90 टाइम्स आपने सही सुना 90 गुना का रिटर्न दिया दोस्तो 100 टाइम्स का रिटर्न प्राप्त करने के लिए आपको काफी ज़्यादा मतलब काफी समय तक से औरको होल्ड करना परता है लेकिन यहां मात्रे एक साल आप होल्ड किये रहते फोर रूपीज पर बाय करके 2019 के अगस सितंबर से अभी आपको नमंबर तक में मतलब 13 महने में आपको 90 टाइम्स का रिटर्न प्राप्त होता है देख से यह स्टॉक 350 रूपीज से भी उपर गया था और यहां पर बॉल्यूम आप देख सकते हैं कि जब जब यह उपर गया है तो बॉल्यूम काफी जादा है यहां पर तो बॉल्यूम काफी जादा है देख सकते हैं यह यहां पर जो इसमें एक दिन ट्रेडिंग हुआ था काफी समय तक इसमें ट्रेडिंग हुआ भी नहीं लगातार सर्किट लगते चला गया कोई ट्रेडिंग नहीं लें यहाँ पर जब ट्रेडिंग हुआ काफी हूज भॉल्यूम के साथ और सब दिन कुछ मतलब सेहर बाय हुआ और सिधे स्टॉक अपर सर्किट को हीट कर दिया यहाँ पर देखते हैं जो ओल्यूम का उस दिन घ्रेडिंग हुआ था बायभा बार है यहाँ पर है नहीं पहुं देखना इस बिडियो का बनाने का मकसद यहीए इस तरह के जो stock है उसमें जब तक आप fundamental analysis नहीं कर लेते हैं कि company का fundamental रूप से क्या intrinsic price होनी चाहिए जब तक intrinsic price को calculate आप नहीं कर लेते हैं तब तक आपको ऐसे stock में नहीं फसना है higher price पर अगर यह lower price पर होता अभी जैसे इसका lower price है यहां से जो stock rally किया है 40 रूपेज 30 रूपेज इसके आसपास होता तो आप इसमें invest कर सकते हैं लेकिन यह काफी ज़्यादा high price पर 290 रूपीज पर अभी आपको इसमें नहीं पसना है wait and watch करना है stock को नीचे आने देना है तब जाका आप इसमें SIP mode में थोड़े थोड़े amount invest करें अगर यह प्रणामेंटली काफी strong है fundamental analysis ज प्राइस पर जब invest करेंगे तो आप एकनम सुरक्षित रहेंगे अभी यह higher price पर आप इसमें invest करने से थोड़ा सा बचें तो इसको wait and watch करना है अगर नीचे के price पता है तो SIP mode में investment चालो करना है जैसे आपको इसका 50 stock 100 stock buy करना है तो 10-10 के group में 10-10 के stock करके आपको 10 times buy करना है तब जाके 100 stock होगा तो इससे आपको क्या होगा एक average price जो होगा अच्छा price पर आपका buying होगा उसके बाद अगला है हमारा जैनित हेल्थ केर दोस्तों यह भी stock उसी तरह का है जिस तरह का आपने देखा बायो फिल chemical दोनों मतलब वो तो chemical में और फार्मा में दोनों था और य यह stock पहुचा कहाँ पाँ 10 rupees तक 10 rupees के बाद फिर से इसमें correction देखने मिला और यह stocks हुआ करता था कितने rupees का यह आप आप देख सकते हैं नीचे यह stock हुआ करता था 80 पैसा का 80 पैसा से आप समझ सकते हैं कि यह stock 80 पैसा से गया कहा तक 10 rupees तक मतलब लगभग आपको 15 times का return दिया 2,000 rupees invest कर दिये जैसे यह नीचे 1 rupees पे था आपका 1,000 rupees ही आपको यह बना देता 10,000 rupees तो अच्छा खासा return आपको प्राप्त हो जाता तो तो यहाँ पर हम एक ही बात करना चाहिए ऐसे से जब news में आते हैं उससे पहले आपको बाई करना जब यह news में आ जाए कि अब यह stock ते अपना all time high बना चुका है अब यह news में आया है तो आपको यहीं पर बाई करना चाहिए था कहीं पर तो आप growth देखें अगर किसे stock में आपको growth दिखता है तो growth के लिए आप उसमें बाई करें ना कि जब news में आ जाए तो उसके पीछे भागें तो news में आने के बाद उसके प उठाया गया तो दोस्तों ऐसे न्यूज के पीछे मत भागना है अगर आपको यह समें बाई करना था यहां पर देखते हैं और फर फोर सेल ओफेस जो आया था 12 रूपीज पर आ गया था उसमें आप बाई कर सकते थे 12 रूपीज के नीचे भी आ चुका था वहां पर आप ते लेका तो यह समें पिर देखी देखने मिलाए यह इसा था एक तरह्या था मैं पर जायेगा 60 सब्पोर्ट पे साइपी करना स्टार्ट करें और ऐसे चोटे स्टॉक पे छोटे अमाउंट ही इन्वेस्ट करें क्योंकि यह स्टॉक के कोई भरोसा नहीं होता है कभी स्टॉक में फिर निगेटिव न्यूज आ जा जा है और लगाता है लोग बोल रहा है कि 400 रुपे का स्ट कोई छोटिश बचा रहा है कि जासकता है हाँ जैसे 40 रुपीज करा घैसंता है लेकिन आप इसमें 400 का लेफल देखने की कोसित न करें की पहले के जैसा पघ्मार्ट करने लाखा और पहले के पार ज Stückे ईहसए नहीं रहा और इन सारे बातों को आपको सूचना है क्या इस इस स्टॉक काफी ज्छाने बाद फिर से उपर जाताँ फिर से निची आता एक समय तरी यह सटौक देखते हैं कि यह 17ज का आचका था मतलब 15 रूपी का स्टौक हो चुका था वहां से फिर से यह stock rally किया 40 रूपीज तक फिर से यह stock नीचे आया और फिर से यह देखते हैं 25 रूपीज तक आ चुका था 25 रूपीज से फिर से यह rally किया यहाँ पर 53-54 रूपीज तक फिर से इसमें गिरावट आता है 50 रूपीज तक फिर से अब यह देखते हैं अपने पिछला जो हाई था 54 रूपीज उसको cross कर रहा है अगर cross कर जाता है यहाँ से rally करता है अगले दिन भी मतब कल भी rally करता है तो निश्चित है इसमें एक जबरदस्तर तेजी आपको देखने मिल सकता है क्योंकि volume भी काफी जाता है इस टॉक में volume काफी जबरदस्त है तो आपकी बार जो यह breakout हुआ है मतब यह जो momentum है यह volume के साथ आया है तो आप बेकरांगे इसमें भी मैं investment की सलाह नहीं दूँगा अगर invest करना ही था था आप नीचे के price पर छोटे quantity में आप invest कर सकते थे यह हमारा blue line देशने 200-day का EMA और यह red line है 50-day का EMA तिसमें जो moving average वो भी अच्छा खासा काम नहीं करता है क्योंकि यह सारे stock जो है circuit के साथ ऊपर जाते है सरकिल के साथ नीचे आते है तो यह moving average भी ऐसे stock में अच्छे से काम नहीं करता है यह moving average भी आपका वो ऐसे stock में काम करेगा जो large cap stock है जो blue cheap company है उसमें आप इन सब का सहायता लेशने टेक्निकल इंडिकेटर का सहायता लेशने जैसे volume आया है कोई बात नहीं लो पर सरकिल ज्यादा न्यूज में था जिस समय यह news में था यह stock 4 रूपीज तक आया 4 रूपीज से rally किया तो यह देखते है stock गया 60 रूपीज तक और यहां पर जो भी फसा वो फसा का फसा ही रह गया आप देखते है यह stock 60 रूपीज से नीचे आया direct 26 रूपीज तक 26 रूपीज से फि बिजनेस है बिजनेस से रिलेटर न्यूज भी confirm नहीं हो पाया कि company का कैसा sales चल रहा है कैसा profit हो रहा है company जो product त्यार कर रही है क्या वो उसमें profit हो रहा या नहीं तो इस तरह के जो financial है financial news है इसके रिलेटर वो सारी चीज़ें अभी clear नहीं हो पाई है इस तरह कमपनी में आपको momentum देखने मिल सकता है अगला है इसमें कल भी हमारे कमेंट किया कि दूसर हम 43 रूपीज के प्राइस पर फस चुके हैं तो दोस्तो 43 रूपीज पर आपको इसमें बाय नहीं करना चाहिए क्योंकि जैसे स्टोक अप ट्रेंड में है तो कब यह डाउन ट्रेंड में चुका है तो ऐसे स्टोक कब अपर सर्कीट में जाएंगे कब लोबर सर्कीट में तो ऐसे स्टोक को आपको जस्ट नीचे के लेवल पर बाय करना और कुछ मतब जैसे 100 रूपीज 500 रूपीज लगा देना है जैसे यह 20 रूपीज इसके नीचे आता है तब जाकर के हमारा ट रावट के बाद यह स्टोक जो है उस पैंडेमिक में मातर 3 रूपीज का हो चुका था अगर आप 3 रूपीज बाय के रहते तो यहां से आपको अच्छा खासा 300 परसेंट का रिटर्न प्राप्त होता तो देखते हैं 3 रूपीज से यह आपको चला गया 9 रूपीज 10 रूप में प्रायस काफी कम हो चुका है अगर बिजनेस में ग्रोथ को देखता है निस्चित बाय करें तो अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने मिलेगा अगला है हमारे network 18 दोस्तों इस stock में भी आज काफी तेजी देखने मिला है अगर यहां से यह 40 रुपीज को cross करता है और उपर sustain करता है तो फिर आपको अच्छा खासा तेजी देखने मिल सकता है यह reliance group का stock है और जो media sector है उसमें है दोस्तों revenue थोड़ा सा decline हुआ था जो pandemic का था उसके कारण तो आप इसके share price में जवरदस्त momentum आपको देखने मिल सकता है तेसलिए ऐसे stock में अगर यह सारी stock जो है जैसे network 18 हो गया त्रिडेंट हो गया नीचे के price में मिलता है तो आप invest का सकते हैं क्योंकि इसके business के बारे में हम लोग जानते हैं अच्छा खासा stock है यह reliance group का stock है और यह stock भी देखने है एक समय जो है मात्र 15 रूपिय का हुआ करता था अगर 15 रूपिज पर आप बाय करे होते हैं और यहां पर 40 रूपिज को पर sell के रहते हैं लगए 3 टाइपस का आपका return मिलता तो दोस्तों ऐसे stock जब भी आपको नीचे price में मिलता है उसी समय बाय करना है तो उम्मीद करते है इस तरह के stock पर आपको क्या करना है किस प्रकार decision लेना है तो price छोटा हो stock का या बड़ा हो यह नहीं देखना है business के growth को देखना है क्या उस company के business में growth आपको दिखता है तो आपको buy करना है अगर छोटे price के share है अगर वो ब्रा बनता है जैसे small cap company वो large cap company बनती है तो आपको अ investment काफी सुरक्षी तरहता है small cap में करते हैं वो थोड़ा risky होता है तो इस तरह से अपना investment strategy बनाना है तो उम्मीद करते हैं वीडियो helpful रहा होगा वीडियो को like और share जरूर किजेगा चाहिए पहली बार है subscribe कर लेजेगा फिर मिलते हैं अगले वीडियो में